रहे हैं bounded medium की। Bounded medium, इस नाम का जो मतलब है उसे कुछ तो क्लियर हो रहा होगा कि मैं bounded medium क्या कह रहा हूं। तो आप कह सकते हैं कोई मीडियम जो किसी सराउंडिंग से घिरा हुआ हो उसको बाउंडिंग मीडियम कहते हैं, bounded medium कहते हैं। जैसे मान लिया हम बोल रहे हैं तो चारों तरफ साउंड जा रही है हमारी, ठीक है, लेकिन हम एक ऐसे एक डब्बा लगा लें और ऐसे डब्बा के अंदर से बोले तो ये मीडियम कैसा हो जाएगा, bounded medium. तो लिखिए इसके बारे में, a bounded medium is one, a bounded medium is one which has definite boundaries, which has definite boundaries, definite boundaries, जिनकी एक डेफिनेट बाउंड्री हो। जैसे ड्रम हमने कहा है कि ड्रम की एक डेफिनेट बाउंड्री होती है, ठीक है, चारों तरफ से अलग होता है वो। Definite boundaries and whose boundaries are, and whose boundaries are separated from other media, separated from other media by distinct surfaces, by distinct surface. समझ में आ गया? इसको अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। अब जरा समझिएगा, सावधान, थोड़ा सा ध्यान से समझ लीजिएगा। वैसे तो आपको याद करना पड़ेगा, लेकिन हल्का सा मैं समझाने की कोशिश करता हूं कि अभी हमने कहा ड्रम के अंदर हम बोलेंगे, तो ड्रम के अंदर हम बोलेंगे तो आवाज़ मेरी अंदर जाएगी और अंदर से रिफ्लेक्ट करके फिर वापस लौट के आएगी। ऐसा होता ही नहीं होता है। अगर आप किसी कुएं के अंदर से बोलिए हो आवाज़ करिए तो वो आवाज़ वापस लौट के आती है कि नहीं आती है? <laughs> हाँ, कुएं में नहीं, चलिए नल में ट्राई कर लीजिएगा, ऐसे छोटा सा नल होता है उसको बोल दीजिएगा। हाँ, उन्हें कुएं में ट्राई भी मत करिएगा। हम लोग कुएं में बोलते थे तो लगता था भूत अंदर से बोल रहा है, बताया जाता था। तो भूत नहीं होता था, हमारी आवाज़ वापस लौट के आती थी। खैर किसी ड्रम में आप बोलिएगा तो वो भी आवाज़ आपको वापस सुनाई पड़ती होगी, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पर वेव को रिफ्लेक्ट करने जा रहे हैं। अब कैसे रिफ्लेक्ट होती है जरा ध्यान से समझिएगा। लिखिएगा reflection of, reflection of progressive wave from a rigid surface, Reflection of progressive wave from a rigid surface, a rigid surface, या इसको हम कहेंगे क्लोज्ड सरफेस, क्लोज्ड एंड कहेंगे, और दूसरा नाम लिखेंगे क्लोज्ड एंड। जरा समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा पीछे चलते हैं फिजिक्स के, जहां पर कोलिजन बताया गया था। देखिए अगर दो बॉडी कोलाइड होती हैं, जरा देखिए ध्यान से, मान एक साइकिल गया, साइकिल वाला गया और जाके ट्रक वाले से कोलाइड हो गया, क्या हो जाएगा ट्रक का? ट्रक टूट जाएगा, चूर चूर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? साइकिल रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाएगी। ट्रक, अब ये मान लेंगे ट्रक हल्का सा तो हिला होगा ना, हल्का सा हिला होगा, लेकिन इतना नहीं हिला होगा कि हम उसके बारे में कुछ कंसीडर करें, ठीक है। यानी कि अगर बहुत हल्की चीज़ जा कर के किसी भारी चीज़ से टकराती है तो एक्चुअली जो टकराती है वो क्या ट्रांसफ़र करना चाहती है? अपनी एनर्जी को ट्रांसफ़र करना चाहती है, अपनी मोमेंटम को ट्रांसफ़र करना चाहती है, लेकिन बेचारी हल्की है इसलिए वो वापस उसको रिफ्लेक्ट कर देता है ट्रक, ठीक है। यानी कि ट्रक का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, साइकिल वापस रिफ्लेक्ट होती है। तो आज ज़रा समझिएगा, एक हमने एक रस्सी लिया और रस्सी को हमने क्या किया, एक खूंटी में ऐसे बांध दिया, कस के बांध दिया ऐसे, जैसे देखा होगा जानवर बांधे जाते हैं, अगर कहीं जानवर आपने देखा हो, शहरों में से बंधे जानवर नहीं दिखते हैं, खुले दिखते हैं, लेकिन मान लिया हमने, ज़रा सावधान समझिएगा, ये एक दीवार है, ठीक है, और हम एक वेव भेज रहे हैं और वेव इस दीवार से टकराएगी। वैसे हम ये हमने यहाँ एक रस्सी बांध रखी है, ऐसे रस्सी भूल जाइए आप, मैंने एक वेव भेजी है और वेव ऐसे जाती है और ऐसे जाके और ऐसे टकराती है। जरा यहाँ ध्यान से समझिएगा, यहाँ टकराई वेव, टकराई किससे? दीवार से टकराई है, रिजिड सपोर्ट से टकराई है। तो क्या दीवार अपनी जगह से खिसक जाएगी? वेव गई तो थी खिसकाने के लिए ना, लेकिन उसको खिसका नहीं पाएगी और खिसिया के खुद वापस लौट के आएगी। कैसे वापस लौटेगी, देखिए ध्यान से, जरा इस डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इस प्रकार से, इस प्रकार से वो वी वेलोसिटी से ऐसे टकराई थी, ठीक है, इस प्रकार से वी वेलोसिटी से टकराई थी, यानी कि हम वेलोसिटी कहें या अगर मास से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम मोमेंटम कह सकते हैं, नहीं कह सकते हैं। इस प्रकार से पी मोमेंटम से टकराई थी, ठीक है। अगर मैं मान लूं कि थीटा एंगल से टकराई तो देखिए मोमेंटम का एक कंपोनेंट हो जाएगा आपका पी कॉस थीटा और एक कंपोनेंट हो जाएगा पी साइन थीटा। ये डायग्राम समझ में आ रहा है क्लियर? बिल्कुल।
ये डायग्राम क्लियर समझ में आ रहा है ना? बोलते रहिए, थोड़ा सा रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा आपको। ये जो डायग्राम दोबारा देख लीजिएगा, ये एक दीवार थी और ये वेव ऐसे टकरा रही है। चलिए ये, ये वाली जो लाइन है ना स्ट्रेट, मैं इसको समझा रहा हूँ, ये टकरा रही है और ऐसे इसने पी मोमेंटम से ऐसे इसको हिट किया, पी मोमेंटम ट्रांसफर किया, और मैं मान लेता हूं कि दीवार से थीटा एंगल पे ये टकराई, तो ये पी का जो कंपोनेंट है थीटा से लगा हुआ वो पी कॉस थीटा होगा और ये होगा पी साइन थीटा। समझ आ रही बात नहीं आ रही? मतलब इस दीवार को कितना मोमेंटम मिला? पी। किस डायरेक्शन मिला? इस डायरेक्शन में। तो दीवार के जो पी मिला है दीवार को, इसके दो कंपोनेंट है, P cos theta and P sine theta. तो नियमतः दीवार को, रिजिड सपोर्ट को जिसमें वो वेव टकराई है, उसको इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में इस प्रकार से वाइब्रेट करना चाहिए। ऐसे थोड़ा सा वाइब्रेट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? लेकिन हो क्या रहा है कि तो दीवार है, दीवार तो टकराएगी, मतलब टकराने से वाइब्रेट होगी नहीं, तो ये क्या करेगी, ये इस वेव को रिफ्लेक्ट करेगी। कैसे रिफ्लेक्ट करेगी जरा देखिए सावधान। ये जो पी साइन थीटा है ना, ये ऐसे इसको मिल जाएगा पी साइन थीटा उल्टी डायरेक्शन में, और जो पी कॉस थीटा है वो ऐसे मिल जाएगा पी कॉस थीटा। देखो ध्यान से, पी साइन थीटा ऐसे इस वेव को वापस मिला और P sine theta P cos theta नीचे की ओर मिला, क्योंकि रिफ्लेक्शन होना है ना, सही कह रहा हूं ना मैं। तो वेव अब ऐसे वापस लौट के आएगी ना, यानी कि ऐसे गई थी और ऐसे वापस लौट के आएगी, वापस ऐसे नहीं आएगी। फिर देखिएगा यहां पर टकराई थी, तो अभी जरा समझिएगा, पी कॉस थीटा ऐसे मिल रहा था और पी साइन थीटा ऐसे मिल रहा था। अभी क्या हो रहा है, इसको वापस में पी साइन थीटा इधर मिला है और पी कॉस थीटा नीचे की ओर मिला है, तो जो वेव ऊपर की ओर से गई थी वो नीचे वापस आएगी नहीं आएगी, क्योंकि रिजल्टेंट बिल्कुल आपको इसको नीचे से दिखाई पड़ रहा है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? ये मैं केवल आपको समझाने के लिए कह रहा हूं, आपको इसको याद करना चिंता मत करिएगा, इतना टेक्निकल आपको दिमाग नहीं लगाना है, लेकिन समझाने के लिए मैं कह रहा हूं। ये बात समझ में आई सबको? यानी कि जाने वाली वेव और आने वाली वेव के बीच में फेज डिफरेंस कितना है, 180 डिग्री। जाने वाली वेव ऐसे गई और वापस ऐसे लौट के आएगी नीचे की तरफ से। समझ में आई बात? दूसरी, दूसरी तरीके से समझ लीजिए, दूसरी तरीके से समझ लीजिएगा। अब मैं केवल दीवार बना रहा हूं, ये दीवार ऐसे थी, इस पॉइंट पे वेव ऐसे हिट की थी, ऐसे देखो ऊपर की ओर जा रही है ऐसे, और ऐसे हिट की थी, ये पी था तो पी कॉस थीटा ऊपर था, अब पी साइन थीटा नीचे हो गया है, और सॉरी पी कॉस थीटा नीचे हो गया वापस में, और पी साइन थीटा इधर था तो इधर हो गया है, तो रिजल्टेंट नीचे की तरफ से आएगा ना वेव।
जो वेव ऊपर जा रही थी अब नीचे से वापस लौट के आई है ना, तो जाने वाली वेव और आने वाली वेव में फेज डिफरेंस कितने का होगा? पाई का। यानी जाने वाली वेव अगर ए साइन ओमेगा टी है तो आने वाली A sine omega T plus pi हो जाएगा। सही कह रहा हूं मैं? ये केवल आपको समझाने के लिए, ज्यादा दिमाग मत लगाइएगा, अगर समझ में ना आए तो पूछ लीजिएगा। तो लिखिए थोड़ी कहानी। When a transverse progressive wave, when a transverse progressive wave strike to a rigid support, rigid, rigid end कहिए, इसको हमने रब कर दिया शायद, ये था रिजिड सरफेस और closed, closed end, closed end कह दीजिए, closed end. When a transverse wave strike a rigid surface or closed end, then it reflect back, then it reflect back, reflect back and, and the phase difference between incident ray and reflected ray will be pi. The phase difference between incident ray and reflected ray will be pi. बात समझ में आई? अब जरा समझिएगा, यानी कि मैंने रस्सी जो ऐसे पकड़ी थी, अब तो रस्सी की बात मैं कर रहा हूँ, रस्सी को मैंने एक, एक रिजिड सपोर्ट था, एक माने कोई भी एक, एक पिलर था, उसमें ऐसे जैसे जानवर बांधे जाते हमने बांध दिया था, और जैसे हमने इस रस्सी को भेजा ऐसे, जब पिलर में वो टकरा गई तो टकरा के वो वापस लौट के नीचे से आए। अगर ऊपर से टकराई तो नीचे से लौट के आएगी, और नीचे टकराएगी तो ऊपर से लौट के आएगी। यानी जाने वाली वेव और आने वाली वेव में फेज डिफरेंस पाई का होगा। अच्छा, अब दूसरा, ये जो रिफ्लेक्ट हुई थी वो रिजिड सपोर्ट से हुई थी। अब मैं करता हूं, लिखिए reflection of progressive wave from free surface, reflection of progressive wave from free surface, free surface और open end, free surface और ओपन एंड। देखिए अब जरा समझिएगा, अभी तक क्या हो रहा था कि एक छोटा सा पिलर था जिसको कि देहात की भाषा में खूंटा कहा जाता है, जिसमें कि जानवर बांधे जाते हैं। जानते हो, सब सुना है आपने, जानते हो ना, कोई नया नाम तो नहीं जानते हो। अब मैंने उसकी रस्सी को बांधा नहीं, देखो हमने यहाँ पर एक छल्ला डाल दिया ऐसे, ठीक है, और अब इस वेव को एक रस्सी बंधी हुई थी ऐसे, ये रस्सी यहाँ बंधी हुई थी। अब मैंने वेव को भेजा, ऐसे वेव को भेजा, जब वेव यहाँ ऊपर की ओर पहुंचेगी तो ये बताइए जो छल्ला होगा ये ऊपर उठेगा कि वहीं पे रहेगा? ऊपर जाएगा ना। तो छल्ला थोड़ा ऊपर उठा और उस वेव को जैसे देखिए जैसे ऊपर उठेगा वैसे ही वेव को वापस भेज देगा, मतलब जिधर वेव जाएगी उधर ही वेव वापस आ जाएगी। तो जाने वाली वेव और आने वाली वेव में कोई फेज डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। समझ में आई फ्री एंड वाली बात, समझ में आई नहीं आई है? एक और समझ में आया फ्री एंड क्या होता है? एक और एग्जाम्पल समझ, समझाता हूँ, एक और एग्जाम्पल देते हैं। अच्छा वो आपको समझ में आ जाएगा पक्का, सभी को समझ में आ जाएगा। छोटे में टॉफ़ी खानी होती है तो पापा की जेब में पैसे होते हैं, हमको मालूम होता है। कैसे निकालें? चुपचाप दो रुपये निकाल लेते हैं। कैसे निकालें, हम तो छोटे हैं। तो मैंने नीचे से शर्ट पकड़ी और ऐसे ऐसे शर्ट को हिलाया। अब शर्ट तो ऊपर टंगी हुई है हैंगर में, तो जब ऐसे हिलाया तो मैंने वेव तो नहीं पड़ी थी, लेकिन मुझको मालूम था ये जो शर्ट को हिलाएंगे तो वेव ऐसे ऐसे जाएगी। जब वहाँ पहुँची वेव तो चूंकि ऊपर जहाँ पर खूंटी में शर्ट टंगी थी पापा की, वो फ्री एंड था, तो वो शर्ट थोड़ा ऊपर उठ गई और ऊपर उठ के नीचे आ गई। हमने उससे दो रुपये निकाल लिए, टाफ़ी खा लिए। पापा को मालूम भी हो सकता है, नहीं मालूम हो सकता है, ये फ्री एंड था। समझ में आई बात? नहीं, हमने देखा नहीं किसी को, जिसने नहीं किया अच्छी बात है, जिसने किया अब उसमें अच्छी बात रही होगी। ये समझ में आई बात नहीं आई है? तो ये फ्री एंड होता है, मतलब जो वेव गई थी और शर्ट पे पहुंची और शर्ट को उसने उठ-, थोड़ा सा उठा दिया और ऐसे नीचे उतर के आ गई। कभी-कभी बहुत ऊंचे हमारे कपड़े टंगे होते हैं, हम नीचे से उतार नहीं पाते, हाइट मान लिया हम जैसी है, तो फिर ऐसे ऐसे करके उठाते हैं, ऐसे वेव भेजते हैं और वहाँ गई, और जब वेव वहाँ पहुँची उसने शर्ट को उठा दिया और शर्ट नीचे आ गई। तो जाने वाली वेव और आने वाली वेव में कोई फेज डिफरेंस नहीं होता है, जीरो का होता है। लॉजिक समझ में आया? अब जो पहले लिखा था उसको रिपीट कर दो, उसमें केवल आप फ्री सरफेस कर दो और फेज डिफरेंस जीरो लिख दीजिएगा। लिखिएगा, when a transverse transverse wave strikes a free surface or open end, free surface or open end, then the phase difference between incident wave and reflected wave, the phase difference between incident wave and reflected wave is 0 degree, is 0 degree.
अच्छा, अभी तक आप बात कर रहे थे प्रोग्रेसिव वेव की, आपकी वेव लगातार आगे बढ़ रही थी। अब मैंने bounded medium कर दिया, वेव को रोक दिया है और रोक करके वापस लौटा रहे हैं। तो लिखिए stationary waves और standing wave. Next wave है, अब प्रोग्रेसिव वेव से हम आ गए हैं Standing Waves से। ये जो हमने फ्री एंड और ये दोनों बताए हैं ना, इसमें कोई ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, केवल जब डेरिवेशन करेंगे तब इसका यूज आएगा। अब लिखिए stationary waves, stationary waves और Standing Waves, Standing Waves. इस वर्ड से इसका मतलब क्या निकल रहा है? अगर मैं इस वर्ड मीनिंग की बात करूं तो इससे क्या मतलब निकल रहा है? लग रहा है वेव अपनी जगह से चल नहीं रही है, ऐसा लग रहा है ना, या लग रहा है वो खड़ी हुई है, standing है, ऐसा लग रहा है ना। थोड़ा प्रैक्टिकल समझिएगा। छत में आपके यहाँ कपड़े टांगने के लिए कहीं तार बंधा होगा, हो भी सकता नहीं भी हो सकता है, अब नहीं बंधा तो आप इमेजिन, इमेजिन करिएगा, एक टाइट तार बांध दीजिए या कोई धागा बांध दीजिएगा, टूटे ना, और उसको थोड़ा नीचे खींचिए और छोड़ दीजिए आप धागे को, या यूँ करिए आप ऐसे धागे को बांधिए अपनी उंगली के बीच में, क्योंकि लंबाई कम हो जाएगी, थोड़ा कम लगेगा, और इसको नीचे से छोड़ ऐसे खींचिए और छोड़ दीजिए, टाइट बांधिएगा, तो आप देखेंगे लगेगा रास्ते में से धागा फूल रहा है, ऐसे ऐसे वेव चल रही है, ऐसा लगता है। एक रबड़ बैंड ले लीजिएगा, एक रबड़ बैंड ले लीजिएगा, थोड़ा सा टाइट करके दो लोग पकड़ लीजिएगा ऐसे, और बीच में हल्का सा खींच के छोड़ दीजिए उसको, वो वाइब्रेट होगी, लेकिन आपको लगेगा जैसे वो रबड़ बैंड ऐसे ऐसे फूल रही हो, ऐसे ऐसे वेव चल रही है, ऐसा लगता है कि नहीं लगता है? नहीं लगता है। तो आज एक्सपेरिमेंट करके देख लीजिएगा, थोड़ा लंबाई कर लीजिएगा, दिखाई पड़े वेव दो चार इसमें चल, चल, चल रही हूँ, एक धागा ले लीजिएगा, टाइट पकड़ लीजिएगा या कहीं बांध दीजिएगा, एक एंड बांध के एक एंड को ऐसे खींच लीजिएगा और ऐसे खींच के छोड़ दीजिएगा, तो आपको लगेगा ऐसे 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 वेव ऐसे ऐसे फूल के ऐसे चल रही हूँ, ऐसे ऐसे बीच में ऐसे फूलती है, फिर ऐसे ऐसे आपको दिखाई पड़ती है। तो ये स्टेशनरी वेव होती है। ठीक, अब ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। ये हमने एक वेव ली है, एक रस्सी ली है, और हमने यहाँ पर इसको रिजिड सपोर्ट से बांध दिया है, और हमने यहाँ से इस पर थोड़ा सा एक वेव क्रिएट की। अब देखो वेव जा रही है और वेव लगातार हम क्रिएट कर रहे हैं, ये वेव जा रही है, ठीक है, वेव यहाँ गिरी, वेव, जरा एक बात देखिएगा, रस, ये रस्सी के पार्टिकल्स हैं, रस्सी में बहुत सारे हमने पॉइंट्स बना रखे हैं। जब वेव यहाँ गिरेगी तो वेव गिर रही है रिजिड सपोर्ट में, और रिजिड सपोर्ट में जो रिफ्लेक्टिंग वेव होती है वो 180 डिग्री से रिफ्लेक्ट होती है। अब देखो ये रिफ्लेक्ट हो गई, ऐसे रिफ्लेक्ट होती है, ये रिफ्लेक्ट हो गई, और देखो जरा ध्यान से, ये रिफ्लेक्ट होके वापस ऐसे लौट के आ रही है, ऐसे एरो बना दिया, और हम इस वेव को इधर भी भेज रहे हैं। तो आपको क्या लग रहा है, ये लगातार ऐसे दिखाई पड़ेगा, ये लगातार ऐसे दिखाई पड़ेगा, थोड़ा अच्छी बना लीजिएगा। तो इस प्रकार की वेव को Standing Waves कहते हैं। क्या कहते हैं? Standing Waves कहते हैं या stationary waves कहते हैं। जैसे जो गिटार विटार बजाते होंगे, है शायद कोई इसमें बजाने वाला, मैं नाम नहीं लूँगा, जानते होंगे। तो गिटार में या सितार में क्या होता है, तार ऐसे बंधा होता है ना, और आप बीच में टिन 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 ऐसे ऐसे करते हैं, है ना। तो जब उसको आप खींचते हो तो क्या करते हो, आप वेव क्रिएट करते हो। अब चूंकि गिटार दोनों एंड में बंधा हुआ है, ठीक है, तो एक वेव ऐसे जाती है, वहां टकराती है, वापस लौट के जाती है, और एक ऑलरेडी जा रही होती है, यानी एक लगातार जा रही होती है और एक लगातार वापस आ रही होती है। तो दोनों के सुपरपोजिशन से, दोनों के मिलने की वजह से एक नई प्रकार की वेव दिखाई पड़ती है जो ऐसी दिखाई पड़ती है। इसको हम कहते हैं Standing Waves या stationary waves. थोड़ा थोड़ा अच्छा बना देंगे, अच्छा बनाने के बाद भी ऐसे ही बनेगा, लेकिन अब ये मान लेते हैं थोड़ा अच्छा बनेगा, पता नहीं अच्छा बनेगा नहीं बनेगा, देखते हैं। ए ऐसे थोड़ा सा एक बार और इसको राउंड लगा दूं, ऐसे वेव और ऐसे वेव, ठीक है। तो यानी इधर से वेव ऐसे जा रही है और यहाँ पर टकराई है और यहाँ से वापस लौट के ऐसे आ रही है, और जब वापस आ रही है तो इधर हम ऑलरेडी सितार बजा रहे हैं, ये वेव जा भी रही है। तो इस प्रकार की वेव हमको दोनों के सुपर पोजीशन से सुनाई पड़ती है, इसको हम Standing Waves कहते हैं। क्या ऐसी वेव देखी है आपने कभी? जो भी मैंने एग्जाम्पल दिया है, एक तार आप बांध दीजिएगा टाइट, थोड़ा लंबा बांधिएगा और उसको खींच के छोड़ दीजिएगा, तो आपको लगेगा तार ऐसे ऐसे बीच में फूल रहा है, ठीक है। चलिए नहीं मालूम, फिर सुनिएगा, मैं एक और, और बताता हूँ। कोट में बड़ी बटन होती है ना, कोट वगैरह में बड़ी बटन होती है ना, तो पापा के कोट से एक बटन तोड़ लीजिएगा, नहीं मतलब पुराने से तोड़िएगा वरना दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। और उस बटन के अंदर से एक धागा बांधिएगा, डालिएगा। अब तो एक गेम आप लोग खेलते नहीं, और उसको बटन को घुमाइएगा और ऐसे ऐसे घुमाइएगा तो आप देखेंगे बटन चक्का ऐसे घूमेगी और धागा बीच में लगेगा फूल रहा है ऐसे। किया है कभी आपने?
अच्छा ये समझ में आ गया ना। अब फिजिक्स हम भाई हमारे कहा फिजिक्स मतलब जो हम आमने सामने देख रहे हों, लेकिन अब मजबूरी है कि हम ऐसे एक्सपेरिमेंट अब करते नहीं हैं। अभी मैं बता दूं कि फेसबुक में ऐसे बटन दबाइएगा, ऐसे ऐसे उसमें जब जाता है वो सिग्नल तो वो समझ जाओगे। लिखो कहानी। When two identical transverse और लॉन्गिट्यूडनल वेव, जब दो एक जैसी, या तो दोनों ट्रांसवर्स होंगी या दोनों लॉन्गिट्यूडनल होंगी। When two identical transverse और longitudinal progressive wave, progressive waves travel in a bounded medium, travel in a bounded medium with the same speed but in opposite direction. हाँ लिखिए, when two identical, दो एक जैसी, टू आइडेंटिकल ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल वेव। अब ट्रांसवर्स का मतलब आप जानते हैं किस प्रकार की वेव के बारे में हम बात कर रहे हैं। ट्रांसवर्स और longitudinal waves travel in bounded medium, travel in bounded medium with the same speed, with the same speed but in opposite direction. मतलब ये वेव ऐसे जा रही है और ये वेव लौट के आ रही है, दोनों सेम स्पीड चल रही हैं लेकिन दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं क्योंकि वो टकरा के वापस लौट के आई है। Same speed but in opposite direction, then, then by their superposition, superposition आपको बताया गया है, याद होगा आपको, by their superposition a new type of wave is produced. By their superposition a new type of wave is produced. New type of wave is produced which appears stationary in the medium. जो लगता है फिक्स है, जैसे बिल्कुल ऐसे फूली फूली वेव बन रही है। Which, which appears stationary in the medium, this wave is called, this wave is called stationary waves or standing wave. This wave is called stationary wave or standing wave. दो वेव एक जैसी एक ही स्पीड से अपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं, एक जा रही है और एक लौट के आ रही है, तो इन दोनों के मिलने से, दोनों के सुपरपोजिशन से एक नई टाइप की वेव बनती है जो मीडियम में स्टेशनरी अपीयर होती है, लगता है बिल्कुल रुकी हुई वेव है। इसको हम कहते हैं Standing Waves और stationary waves. ठीक है, और हम देख रहे थे कोई धागा वागा मिलता तो मैं उसको करके दिखाता, लेकिन कुछ है नहीं, वैसे समझ में नहीं आएगा इसलिए मैं नहीं दिखा रहा हूँ।
ठीक है, अब जरा समझिएगा एक मिनट। देखो ये जो लाइन है इसको मैंने एक रस्सी बांध दिया, एक थ्रेड है, और यहाँ से वेव भेजी है हमने और यहाँ टकरा के वापस लौट के आ रही है। जरा इस रस्सी में इस पॉइंट को देखिए, ये जो पॉइंट आपको दिख रहे हैं, आपको इन पॉइंट को देख के क्या लग रहा है? इनको लग रहा है कि रस्सी के वो पॉइंट है जहां पर थे वहीं पर है, नहीं लग रहा है? लग रहा है ना आपको? ऐसा लग रहा है कि ये पॉइंट जहां पर थे वहीं पर है। और ये पॉइंट देख के क्या लग रहा है कि ये बहुत ज्यादा मैक्सिमम डिस्प्लेस हो गए। तो आप देखते हैं कि इस प्रकार की वेव में कुछ ऐसे पार्टिकल हैं मीडियम के, वे रस्सी में जो पॉइंट आप बना रहे हो यानी वे पार्टिकल्स हैं, तो मीडियम के कुछ ऐसे पार्टिकल्स हैं जो लगातार एक ही पोजीशन पे स्टेशनरी लगते रहते हैं, अपनी मीन पोजीशन से इधर उधर नहीं चल रहे। इनको nodes कहा जाता है। क्या कहते हैं इनको? nodes कहते हैं। ठीक है, अभी हम लिख बता रहे हैं, इसको nodes कहते हैं। यानी nodes वो पॉइंट होते हैं जो वेव के चलने से, कौन सी वेव, Standing Waves या stationary waves से ये हमेशा अपनी मीन पोजीशन पे रहते हैं, इनमें कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होता है। लेकिन कुछ ऐसे पार्टिकल होते हैं जिनका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है। ये nodes हैं, एन से हमने रिप्रेजेंट किया है, और जिनमें मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हो रहा है उन्हें antinodes कहते हैं। तो ये आपके antinodes होते हैं। समझ में आई बात? तो अब हेडिंग लिखिए nodes and antinodes, nodes and antinodes. ये nodes है, ये ना सोचिएगा nodes होने चाहिए पैसे वाला, और गलती से सर लिखा रहे हैं, nodes ही कहते हैं। तो लिखिएगा in the stationary waves, stationary बोले तो इस प्रकार की wave, in the stationary waves some particles of the medium remains permanently at rest. Some particles in the medium remains permanently at rest, permanently at rest. These are called nodes. इनको nodes कहते हैं। These are called nodes. चाहे वो पार्टिकल मान लीजिए nodes होता है तो पार्टिकल ना समझिएगा, उसकी पोजीशन को मान लीजिएगा, वो nodes की पोजीशन है। These are called nodes, यानी जो हमेशा रेस्ट में रहते हैं।
While other particles undergo maximum displacement, while some other particles undergo maximum displacement. भाई डिस्प्लेसमेंट तो इसका भी हो रहा है थोड़ा बहुत, इसका भी हो रहा है थोड़ा बहुत, लेकिन जिसका मैक्सिमम हो रहा है उसकी बात हो रही है। While some other particles undergo maximum displacement called antinodes, called antinodes. अब देखिए समझ में आ रही बात, इस डायग्राम को बनाइए। एक चीज़ और हम बताना चाहेंगे, बना लीजिए डायग्राम को पहले, और यहाँ पर लिख दीजिए कि एन इसके लिए nodes के लिए और ए फॉर antinodes के लिए, जिससे क्लियर हो जाए कि हम nodes किसको कह रहे हैं और antinodes किसको कह रहे हैं। इस डायग्राम को हम रब करेंगे इसलिए बना लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, ये बाउंड, ये जो हमारी स्टेशनरी वेव बनी है, इनकी कंडीशन क्या है? पहली बात तो वेव सेम मीडियम में हो, दूसरी बात वो bounded medium में होना चाहिए, मतलब वेव लगातार आगे न बढ़े, कहीं मीडियम का उसका ब्रेकेज मिले और उसको, उसको टकरा के वापस लौट के आनी चाहिए, ठीक है, तब ये जाकर के वेव्स बनती हैं। इनको प्रैक्टिकली देख ज़रूर लीजिएगा, करना कुछ नहीं है आपको। आप एक धागा ले लीजिएगा, थोड़ा मोटा लीजिएगा, या कोई तार अगर घर में हो तो बढ़िया उसमें आपको दिखेगा। एक तार ले लीजिएगा, कम से कम एक दो मीटर का हो, और उसको एक सपोर्ट पे टाइट कर दीजिएगा, टाइट, और उसको खींच के छोड़ दीजिएगा, तो आपको दिखाई पड़ेगा ऐसे ऐसे वेव फूलती हुई, ऐसे लग रहा है ये तार फूल रहा है, ऐसे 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 दिखेगा आपको, चिंता मत करिए, ये दिखती हैं, ठीक है। अच्छा, एक नोट लिखिएगा, मैं कुछ लिखवाना चाहता हूँ, अब ज़रा समझने की कोशिश करिएगा, इसी में समझ में आ जाएगा। देखो ध्यान से, हम एक वेव दिखा रहे हैं, ए ये वेव दिखाई हमने, यहां से यहां तक कितनी डिस्टेंस कवर की वेव ने, ये वेव गई है, जा रही है, अभी लौट के नहीं आ रही है, जा रही है वेव, यहां से यहां तक कितनी डिस्टेंस कवर की है, अरे बताइए भाई, यहाँ से यहाँ तक वेव ने कितनी डिस्टेंस कवर की है? कहें दो किलोमीटर, पाँच सौ मीटर, अच्छा दो सेंटीमीटर है। लैम्डा डिस्टेंस की बात मैं कर रहा हूँ, एंगल की बात नहीं कर रहा हूँ। यानी ये डिस्टेंस लैम्डा है, हमने सही कहा। अच्छा, अगर मैं यहां पर इसको बाउंड कर देता और वापस इसको लौटालता तो यहां nodes बनता, यहां nodes बनता, यहां nodes बनता। अब बताओ यहां से लेकर के यहां तक डिस्टेंस कितनी है? यहां से लेकर के यहां तक कितनी डिस्टेंस है? यहां से लेकर के यहां तक डिस्टेंस कितनी है? लैम्डा बाई टू। तो आपने क्या देखा कि दो लगातार nodes के बीच की दूरी कितनी होती है? लैम्डा बाई टू। तो लिखिएगा, नोट में लिखिएगा, the distance between two consecutive nodes is equal to lambda by two. ये रटिएगा नहीं, मैंने इसलिए डायग्राम में समझाया आपको। The distance between two consecutive nodes is lambda by two, ये नंबर वन। नंबर टू लिखिए इसमें। अब बताओ ये लोकेशन एंटीनोड की है, है कि नहीं है? इसके इसके भी डिस्टेंस कितनी है? दो लगा, हाँ वो भी है, तो लिखिए the distance between two consecutive antinode is lambda by two. The distance between two consecutive antinode is lambda by two, ठीक है। अच्छा ये बताओ, ये नोड ये एंटीनोड, इसके बीच की दूरी कितनी है यहां से यहां तक? तो लिखिए the distance between two consecutive node and antinode is lambda by four. समझ में आ गई बात? अब मैं इसके इक्वेशन को निकालने जा रहा हूं। हेडिंग डालिए इक्वेशन ऑफ stationary wave. इसकी इक्वेशन अब निकालने हम जा रहे हैं। अभी समझाया जा रहा था होता क्या है, ये डायग्राम बना लीजिएगा जो अभी बनाया था हमने, इससे आपको जो नोट लिखा है समझने में आ जाएगा। Equation of stationary wave, वेव और Standing Waves, stationary बोलिए या इसको Standing Waves कहते हैं। नाम क्यों दिया गया समझ में आ गया होगा आपको। देखिए हम करेंगे क्या, जरा समझिएगा। <clears throat> एक वेव भेजेंगे हम और हम कहेंगे ये जो वेव जाएगी वो कैसी होगी, प्लेन प्रोग्रेसिव वेव होगी ना, क्योंकि उसको तो मालूम नहीं कि तुम टक्कर कर, करने वाले हो। एक वेव जाएगी तो जाने वाली वेव का इक्वेशन लिखेंगे, तो प्लेन प्रोग्रेसिव वेव का इक्वेशन क्या होता है, y is equal to A sine omega x minus, sorry omega t minus k x, याद है ना। अब इसको टक्कर करा के वापस लौटा लेंगे। जब वापस लौटा लेंगे तो दो कंडीशंस पॉसिबल, पॉसिबल हैं, या तो वो रिजिड सपोर्ट से वापस आएगा या तो वो फ्री सपोर्ट से वापस आएगा। ठीक है, एक बार रिजिड सपोर्ट से वापस करेंगे तो वापस लौटा लेंगे तो आने वाली वेव में दो कंडीशंस आएंगी। एक तो दोनों के फेस के बीच में पाई का अंतर होगा, दूसरी बात अगर ये प्लस एक्स तरफ जा रही है तो ये माइनस एक्स तरफ जाएगी, तो इसकी डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन निकालेंगे, फिर इसमें सुपरपोजिशन लगाएंगे, y one plus y two निकालेंगे। ये हमको करना है। समझ में आई बात नहीं आई है? तो अब लिखिएगा, suppose a plane progressive wave, suppose a plane progressive wave is travelling along plus x direction, plus x direction and having the amplitude small a, and having the amplitude small a. The equation of this wave, the equation of this wave is given by y1 is equal to a sin omega t minus kx। सुना होगा आपने, सुना है ना? आ? सुना सुना नहीं लग रहा भैया, अगर सुना सुना लगेगा तो पेपर में सुना सुना लगेगा। सुना सुना ना बोलिए भाई, अभी मैं पढ़ा रहा हूं इसको। ये y1 क्या है? एक्चुअली इस वेव ने रास्ते में किसी पार्टिकल को डिस्प्लेस किया होगा, उसी का डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन ये है, है ना। अच्छा, अब ये वेव गई आगे और टकरा के वापस आई। अब मैं टकरा के रिजिड सपोर्ट से वापस बुला रहा हूं, तो लिखिएगा suppose, suppose this wave is reflected, suppose this wave is reflected from the free end, चलिए फ्री कर दीजिए, from the free end, from the free end, so the equation of reflected wave, so the equation of reflected wave is given by y2 is equal to A sine, जरा समझिएगा, हमने कहा था जाने वाली वेव और आने वाली वेव में कोई फेज चेंज नहीं होगा, यानी कि इसमें जो प्लस फाइव कर रहे हो ना वो प्लस जीरो हो जाएगा। तो लेकिन इक्वेशन आएगा ओमेगा टी, जो माइनस के एक्स है वो प्लस के एक्स हो जाएगा। क्यों भाई हो जाएगा? क्योंकि वापस लौटने वाली वेव में फेज चेंज हो ना हो, लेकिन उसकी डायरेक्शन जरूर चेंज हो रही है, क्योंकि वो प्लस एक्स में जा रही है तो वापस वाली माइनस एक्स में जाएगी। ठीक है, अब ये आई, रास्ते में एक पार्टिकल था जिसको ये वाई वन डिस्प्लेस कर गई थी, जब ये वापस लौट के आई तो रास्ते में कहा, कहा है चाचा <laughs> जब हम गए थे तो आपको वाई वन डिस्प्लेस किए थे, बोले हाँ बेटा, कह और तुम डिस्प्लेस हो जाओ, तो उसको वाई टू और डिस्प्लेस कर दिया, इधर कर दिया या नीचे कर दिया। तो बाई प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगा वो क्या होगा? By principle of superposition the resultant displacement y is equal to y1 plus y2। देखो वैल्यू रखते हैं, a sine omega t minus k x plus A sine omega t plus k x. अगर मैं यहां से a कॉमन ले लेता हूं तो आपको दिख रहा होगा sine C plus sine D, sine C plus sine D trigonometry में पढ़ा होगा आपने, ठीक है, बायो वाले इसमें होंगे अगर वो देख लें आप। अगर sine C plus sine D है, शायद ये इसके पहले आया है कहीं पर, तो होता है two sine C plus D by two into cos C minus D by two. तो हम ए कॉमन ले लेते हैं, ये आ, मतलब इसको खोलें हम, तो वही तो मैं बोल रहा हूँ ना, आ, तो वही मैं करने जा रहा हूँ। क्या बता रहे हो? नहीं वो टफ पड़ेगा भाई, वो वो उसी से बनता है, वो तुम सही कर रहे हो। एक्चुअली में आप साइन ए माइनस बी खोल रहे हैं, साइन ए प्लस बी खोल रहे हैं और इसको कैंसिल कर रहे हैं, ठीक है, वो एक तरीका ठीक है, लेकिन उसी से फार्मूला बना है शॉर्ट करने के लिए इसको, ठीक है, फार्मूले आपको पढ़ाए गए होंगे अलग से। तो यहाँ लगाएंगे टू साइन, देखो C plus D by two, C बोले तो ये और डी बोले तो ये, तो आएगा omega t minus k x plus omega t plus k x by two.
into cos C minus D, तो omega t minus k x minus omega t minus k x by two. तो ये लग गया sine C minus sine D, ये के एक्स है, जरा देखे रखिएगा। थोड़ा कैलकुलेट करते हैं इसको, मैं ऊपर रब कर रहा हूँ इसको, एक दो पॉइंट देखो। तो ये हो गया y is equal to two A, देखो साइन, यहां से के एक्स के एक्स कट गया, two omega t by two, तो ये आएगा sine omega t into cos, यहां से ओमेगा टी कट जाएगा, माइनस का टू के एक्स आएगा, तो माइनस का k x cos minus theta is equal to plus cos theta. तो ये आ गया आपका two A sine omega t into cos k x. अच्छा, ओमेगा की वैल्यू क्या होती है? टू पाई बाई टी, और के की वैल्यू क्या थी? टू पाई बाई लैम्डा। तो ये क्वेश्चन आ गया two A sine two pi by T, capital T into small t into cos two pi by lambda into small x. तो ये आपकी Standing Waves की इक्वेशन है, जबकि reflected wave negative x direction में किसी फ्री सपोर्ट से वापस आ रही थी। समझ में आई बात? नोट करिए, समझ में आ रहा है क्या बताया जा रहा है? हाँ, थोड़ा सा प्रैक्टिस में है, रटिएगा नहीं इसको। अब देखिए <clears throat> यहां पर कुछ special case, special cases number one, जरा समझिएगा, इतना नोट करिए तो हम बताएं, बता दीजिएगा।
अच्छा देखिए, हम बात करने जा रहे हैं फॉर antinodes. antinodes बोले तो मैक्सिमम वाई। देखो मैक्सिमम वाई दो तरीके से हम देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कितनी दूर पे वाई मैक्सिमम है, यानी एक्स को देख सकते हैं। हम देख सकते हैं कितने समय बाद वाई मैक्सिमम है, टी को देख सकते हैं। तो टाइम के अकॉर्डिंग भी वाई को हम देख सकते हैं और एक्स के अकॉर्डिंग भी हम डिस्प्लेसमेंट को देख सकते हैं। सही कह रहा हूं मैं? तो मैं पहले एक्स के हिसाब से चलता हूं। मैक्सिमम वाई में cos two pi x by lambda की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए, जो कि प्लस माइनस वन होता है। अब ये ना कहिएगा कि माइनस वन तो निगेटिव वैल्यू होती है। देखो माइनस वन के केस में भी मैक्सिमा होता है, ये भी मैक्सिमा है, ये भी मैक्सिमा है। नहीं समझी बात? जब आप Standing Waves आप करते हो, ऐसे बताते हो, तो आप ये दोनों चीजें ले रहे हो ना, इधर हो या उधर हो, उसको मैक्सिमा ही बोला जाएगा। तो मैक्सिमम के केस में कॉस की वैल्यू क्या आनी चाहिए? प्लस माइनस वन होनी चाहिए। अब बताओ कॉस के किस एंगल की वैल्यू प्लस माइनस वन होती है? यानी कि जो आपका एंगल है टू एक्स, ये जो एंगल है ये या तो जीरो डिग्री हो या तो पाई हो, बस आगे नहीं चलेगा। या तो टू पाई हो या तो थ्री पाई हो या तो टिक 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 हो। इन सभी एंगल्स के केस में कॉस की वैल्यू या तो प्लस वन आएगी या तो माइनस वन आएगी। सही कह रहा हूं मैं? अच्छा, मैं अगर टू, अगर मैं ये टू पाई बाई लैम्डा को उधर ले जाता हूं तो यहाँ लैम्डा बाई टू पाई हो जाएगा, यानी कि पाई पाई कट जाएगा और यहाँ सब में लैम्डा बाई टू आ जाएगा। यानी या तो एक्स की वैल्यू जीरो हो, लैम्डा बाई टू हो, टू लैम्डा बाई टू हो, थ्री लैम्डा बाई टू हो, फोर लैम्डा बाई टू हो, ये वो कंडीशंस हैं जहां पर antinodes की कंडीशन आएगी। ठीक है, अब ये ना कहिएगा आपने टू टू क्यों नहीं कैंसिल किया, जानबूझ के नहीं किया है सिमेट्री लाने के लिए। तो ये वो एक्स है, दूरी है जहां पर एंटीनोड होता है। हमने मैथमेटिकली प्रूव किया है। देखिए ये हमने डिस्टेंस के हिसाब से देखा है, दो टर्न करीब और चलेंगे वेव ख़त्म होने में, क्योंकि वेव थोड़ा सा टेक्निकल है, बहुत जल्दी अगर आप करते हैं तो दिक्कत आएगी, इसलिए मैं बहुत हौले हौले पढ़ा रहा हूँ जिससे कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है। ये समझ में आ गई बात? अच्छा, ये भी तो हो सकता है हम इसकी वैल्यू देख करके वाई डिसाइड कर लें। तो दूसरा ये हो सकता है, और एंटीनोड की बात मैं कर रहा हूं, मैं nodes की बात नहीं कर रहा हूं। दूसरा केस ये भी हो सकता है कि भाई मैं साइन ले लेता हूं, sine two pi T by T की वैल्यू मैक्सिमम हो, प्लस माइनस वन हो, ये भी हो सकता है। अब साइन में ये वैल्यू कब प्लस माइनस वन होती है भाई? पाई बाई टू, हाँ फाइव, ऑड, ऑड मल्टीपल है ना, तो यानी कि यहाँ पर two pi T by T की वैल्यू या तो पाई बाई टू हो, या थ्री पाई बाई टू हो, या फाइव पाई बाई टू हो, या ऐसे एंगल्स हो। तो इन एंगल्स में जब साइन की वैल्यू आएगी तो या प्लस वन आएगी या माइनस वन आएगी। प्लस वन बोले तो अपर डायरेक्शन में maximum displacement, minus one lower direction में मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, और दोनों ही मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के केस में आपका एंटीनोड होता है। अच्छा, जब मैं टी निकालूंगा तो देखो ध्यान से, ये टू सब में डिवाइड में जाएगा और पाई कट जाएगा, तो क्या मिलेगा आपको? T by four, three T by four, five T by four. ये टाइम है जिन टाइम पे आपको एंटीनोड की कंडीशन, आ, मिलेगी। मैथमेटिकली बात समझ में आई? नोट, नोट करिए इसको। तो हम कॉस को देख करके वाई मैक्सिमम निकाल लिया, साइन को देख करके वाई मैक्सिमम निकाल लिया। हमने कहा भाई टाइम के हिसाब से देखो चाहे दूरी के हिसाब से देखो, हम आगे चल के डिस्टेंस के हिसाब से बात करेंगे, तो चाहे डिस्टेंस के हिसाब से देखो चाहे हम टाइम के हिसाब से देखो, इस टाइम पे या इतनी दूरी पर आपको एंटीनोड मिलेगा। फॉर nodes, nodes के बारे में बात करते हैं। nodes क्या होता है भाई? ऐसे पॉइंट जहां पर डिस्प्लेसमेंट जीरो हो। तो एक बार मैं कॉस को देखता हूं, तो nodes के केस में हम पहला केस ले सकते हैं कि भाई कॉस जो हो two pi x by lambda वो जीरो हो, तो ये जीरो आ जाएगा, तो ये वैल्यू भी जीरो आ जाएगी। अब बताओ कॉस जीरो कब होगा? कॉस की कौन सी वैल्यू है जीरो देगी? यानी कि जो इसका एंगल है ना two pi x by lambda, वो या तो पाई बाई टू हो, है क्या बताया आपने, odd multiple of pi, cos pi की वैल्यू जीरो होती है, पाई बाई टू की वैल्यू जीरो होती है भाई साहब। पाई जो लिखेंगे ना कॉस पाई माइनस वन होता है, अभी लिखा चुका हूँ मैं इसके पहले, pi two pi three pi five pi plus minus one हो रहा था। पाई बाई टू हो या थ्री पाई बाई टू हो या फाइव पाई बाई टू हो, कंफ्यूज मत होइएगा। यही चीज़ आपने साइन के केस में टी के साथ लिखा था, तो कंफ्यूज मत होइएगा। कॉस नाइन्टी जीरो होता है, टू सेवेंटी जीरो होता है, फाइव पाई बाई टू सब जीरो होता है। एक्चुअली देखिए कॉज इस लाइन पे, इस लाइन पे वन होता है और इस लाइन पे हमेशा जीरो होता है, ठीक है। कॉज इस लाइन पे हमेशा वन होता है, इस लाइन इधर वन, इधर माइनस वन, इधर जीरो, इधर भी जीरो, ठीक है। अच्छा, जब मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो टू डिवाइड में जाएगा और पाई कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, lambda by four, three lambda by four, five lambda by four. ये वो पोजीशंस हैं, एक्स की वैल्यू है जहां पर डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा। कंफ्यूज मत होइएगा, वहां पर टी के साथ आया था T by four, three T by four, ये एक्स के साथ आया है, nodes की बात मैं कर रहा हूं। तो अगर कॉस की वैल्यू जीरो है तब वो वाई जीरो आ गया, मैंने दूरी के हिसाब से इसको देखा। ये भी तो हो सकता है सेकेंड केस में कि भाई साइन जीरो हो जाए, sine two pi T by capital T zero. Sine zero कब होता है? साइन में किस एंगल की वैल्यू जीरो होती है? बोले आप नहीं बोलेंगे, गलत हो जाता है, इन्हीं को बोलने दो। कौन जीरो होता है भाई? Sine zero, sine pi, sine two, हाँ तो यानी कि ये जीरो भी हो सकता है, पाई भी हो सकता है, टू पाई भी हो सकता है, थ्री पाई भी हो सकता है और बहुत सारा पाई हो सकता है। तो टी की जब वैल्यू निकालेंगे तो पाई कट जाएगा और तो ये आएगा आपका zero, T by two, two T by two, three T by two. ये वो टाइम पीरियड है जिसमें, जिस पर डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा और this will be the condition of nodes.